Hello everyone and welcome back to my channel. चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस एपिसोड के साथ। आज के इस एपिसोड में हम लोग यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं हिंदुस्तान कॉपर्स के बारे में। तो स्टार्ट करते हैं बिना देरी किए यहाँ पे कंपनी के पहले फंडामेंटल्स देख लेंगे, फिर आते हैं कंपनी के चार्ट पे और देखते हैं प्लान ऑफ एक्शन यहाँ पे क्या हो सकता है। अब यहाँ पे फिर से हम लोग जब डिस्कस कर रहे हैं एक कमोडिटी कंपनी के बारे में, तो हम लोग यहाँ पे स्टार्ट करेंगे पी से। अब ये पी वाली स्टोरी जो जानता है वो यहाँ पे स्किप कर सकता है, बट बेसिकली यहाँ पे जब हम लोग एक कमोडिटी कंपनी को देख रहे होते हैं तो वहाँ पे हम लोग को बहुत ज़्यादा पी पे रिलाई नहीं करना चाहिए। कभी-कभी हम लोग यहाँ पे लो पी पे आके देखते हैं, हमें लगता है कि कंपनी बहुत ज़्यादा महंगी है और फिर हम लोग कर लेते हैं वहाँ पे जल्दी से बाय, बट यूजुअली धोखा हम लोग को वहीं पे होता है। एक अच्छे खासे राइटर ने भी लिखा है, शायद पीटर लिंच ने लिखा था, नाम हमको बार-बार भूल जाता है, लेकिन फिर भी बेसिकली अगर देखा जाए तो उन्होंने कहा था कि अगर आपको अपने पोर्टफोलियो का आधा पैसा गंवाना है तो पूरे पोर्टफोलियो का पैसा डाल दो एक हाई पी पे जब कमोडिटी कंपनी की होती है। बेसिकली ये हाई पी पे लगाने के लिए क्यों मना किया जाता है अगर आप कमोडिटीज कंपनी के अंदर पूछोगे तो, क्योंकि कमोडिटीज में चलती हैं लंबी लंबी साइकिल्स। यूजुअली यहाँ पे साइकिल के पीक पे जब आप लोग जाओगे तो वहां पे आप लोग नोटिस करोगे तो अर्निंग्स एक तरह से बेसिकली अपने पीक पे होती है। जब अर्निंग्स पीक पे होती है और प्राइस उतनी ज्यादा नहीं बढ़ी होती है तो हम लोग को मिल रही होती है वहां पे लो पी। मतलब समझो अब इसको, हायर, हायर प्राइस पे है स्टॉक प्राइस, लेकिन वहां पे हम लोग को लो पी देखने के लिए मिल रही है। प्राइस हायर साइड पे है, हायर एंड पे है, लेकिन हम लोग को पी लो एंड पे मिल रही है। और क्योंकि सिक्लिकल कंपनी एक तरह, अरे सॉरी, कमोडिटी आपको एक सिक्लिकल नेचर की होती है, तो यहाँ पे अप साइड पे पीक के बाद नेक्स्ट साइकिल जो होती है वो वहाँ पे मार्जिन का लोअर साइड पे आना होता है, अर्निंग्स का गिरना होता है और स्टॉक प्राइस का गिरना होता है। तो स्टॉक प्राइस जब गिरती है, अर्निंग्स थोड़ा सा मतलब कह सकते हो कि जब हम लोग की दोबारा से यहाँ पे कम होने लगती है तो पी हमको मिलती है हायर एंड पे। तो इसलिए अगर हम लोग देखते हैं तो कभी-कभी हम लोग को धोखा हो जाता है और हायर पी जब होती है यहाँ पे तो हम लोग को एक्चुअली यहाँ पे स्टॉक प्राइस महंगी नहीं होती। उस समय पे हम लोग को एक तरह से बेसिकली अपना कह सकते हो कि जो रैली का लोअर एंड पे होता है हम लोग को स्टॉक उस, उस प्राइस पे मिल रहा होता है। तो ये चीज़ हम लोग कभी-कभी मिस कर जाते हैं। तो होपफुली ये चीज़ आपको थोड़ा सा समझ में आ गई होगी। इसके अलावा अगर आरओसी और आरओई देखी जाए तो वो कंपनी के यहाँ पे ठीक ठाक है। और यहाँ पे अगर आप लोग चाहो तो यहाँ पे देख भी सकते हो, पी पे अगर आप लोग आओगे, ये हटा देना ट्रेलिंग ट्वेल्व मंथ, तो देखा जाए जैसे दो हज़ार इक्कीस इक्कीस में भी जब रैली आई थी तो यहाँ पे स्टॉक की पी 129 की थी और उसके बाद यहाँ पे प्राइस भागना स्टार्ट हुई। यहाँ पे 2021 के आसपास अगर देखोगे तो इन वाले लेवल्स के आसपास कहीं ना कहीं पी वन ट्वेंटी नाइन के आसपास थी। उसके बाद यहाँ पे अगर देखोगे तो स्टॉक के अंदर हम लोग को थोड़ा बहुत यहाँ पे अपसाइड अप मोमेंटम देखने के लिए मिला है। तो ये सारी चीजें हम लोग को स्टॉक के अंदर देखने के लिए मिलेगी। और तब से अब तक के अंदर पी थोड़ा सा अगर देखा है तो लोअर साइड पे आई है, प्राइस बढ़ी है लेकिन स्टॉक की पी हमारी लोअर साइड पे आई है। थोड़ा सा अब इसको समझना और प्रोसेस करना, इसका मतलब है कि कहीं ना कहीं कंपनी हम लोग को थोड़ा सा ठीक ठाक भाव पे मिल रही है अब यहाँ पे फिलहाल अगर देखा जाए तो। अब यहाँ पे नीचे आएंगे प्रॉफिट एंड लॉस में अगर देखेंगे तो यहाँ पे सेल्स तो ठीक है, सेल्स का कभी इशू होता नहीं सिक्लिकल कंपनी में। बेसिकली यहाँ पे मार्जिन का इशू होता है और वो यहाँ पे अगर देखा है तो ठीक ठाक है मार्जिन यहाँ पे भी फिलहाल अगर देखोगे तो। और रेट कट्स के बाद यहाँ पे हम लोग को मार्जिन के अंदर और इंप्रूवमेंट देखने के लिए मिल सकती है क्योंकि कमोडिटी की प्राइस उस केस में बढ़ती है और फर्दर कंपनी और पैसा कमा सकती है। शेयर होल्डिंग की अगर बात की जाए तो प्रमोटर्स की होल्डिंग यहाँ पे 76 से 66 आई है, एफआई की होल्डिंग थोड़ी सी बड़ी है, डीआई की होल्डिंग थोड़ी सी बड़ी है। बेसिकली प्रमोटर्स की होल्डिंग जितनी यहाँ पे बिकी है, उतना किसी इंस्टीट्यूशन ने यहाँ पे अभी तक फिलहाल अभी बाय नहीं किया है। अब पब्लिक की होल्डिंग अगर देखी जाए तो पब्लिक की होल्डिंग यहाँ पे आठ परसेंट से बढ़ते हम लोग को नजर आ रही है। इसके अलावा डिविडेंड्स वगैरह अगर देखा जाए तो डिविडेंड्स यहाँ पे कंपनी ठीक ठाक पे करती है। दो हज़ार तेईस में अगर देखा जाए तो पॉइंट नाइन टू का, दो हज़ार बाईस में अगर देखा जाए तो वन पॉइंट सिक्स का, और ऐसे ही छोटा मोटा आपको डिविडेंड्स यहाँ पे देखने के लिए मिलेगी। अब एक चीज़ है कि डिविडेंड यील्ड अगर देखोगे तो पॉइंट थ्री फोर परसेंट का ओवरऑल आपको देखने के लिए मिलेगा। अब चार्ट्स पे आते हैं, चार्ट्स पे अच्छा वेदांता का भी इसमें स्टेक होल्डिंग मतलब इसके अंदर स्टेक है और वेदांता अभी बेच के निकलने वाली थी, बट वो थोड़ा सा हमको लगता है कि होल्ड किया गया गवर्नमेंट के थ्रू, तो अभी लगता है कि कोई सेलिंग वैसी आने वाली है नहीं। इसके अलावा अगर चार्ट्स पे अगर देखा जाए तो टू एटी सेवन तक का हम लोग को यहाँ पे भी प्राइस रेजिस्टेंस देखने के लिए मिल रहा है। फर्दर इसके ऊपर अगर क्लोजिंग मिलती है तो हम लोग को थोड़ा सा मोमेंटम देखने के लिए अपसाइड पे मिल सकता है। और ये है कि थोड़ा सा जस्ट हमारे सर पे एक छोटा सा और रेजिस्टेंस है, बट इसको अभी फिलहाल हम लोग को थोड़ा सा एक तरह से अगर देखा है तो अलर्ट पे रखना चाहिए। अगर यहाँ से रेजिस्टेंस लेके कंपनी फिर से नीचे आती है तो उस केस में हम लोग को थोड़ा सा डाउन साइड या कह सकते हो फिर से कंसोलिडेशन मोड में कंपनी हम लोग को मिल सकती है। अल्टीमेटली तीन सौ दो वाले लेवल्स या कह सकते हो ये तीन सौ अस्सी से तीन सौ दो वाले लेवल्स जब ब्रेक हो जाते हैं उसके बाद हम लोग को मोमेंटम कंटिन्यूएशन में देखने के लिए मिल सकता है। अभी थोड़ी सी यहाँ पे साइडवेज मार्केट के अंदर हम लोग को यहाँ पे कंपनी नजर आ सकती है। इसके अलावा अगर देखा जाए तो कंपनी अप ट्रेंड के अंदर है तो बहुत ज़्यादा हम लोग को यहाँ पे चिंता करने की जरूरत नहीं है। बेसिकली कंपनी जब भी अप ट्रेंड के अंदर होती है थोड़ा बहुत यहाँ पे पॉजेज देखने के लिए मिलता है, कभी-कभी कंपनी कंसोलिडेट करती है, उसके अंदर कोई मेजर कंसर्न नहीं है हमारा। अनटिल एंड अनलेस कंपनी वाले लो को ब्रेक कर दे अचानक से आके दो सौ इकतीस वाले लेवल को ब्रेक करती है तो थोड़ा सा यहाँ पे वॉलेटिलिटी जो है वो कंपनी को खा सकती है, फिर थोड़ा सा मोमेंटम हम लोग को डाउन साइड पे देखने के लिए मिल सकता है। बट अभी हमें लगता है कि इतना ज़्यादा कुछ डाउन साइड मोमेंटम आने नहीं वाला, क्योंकि इंटरेस्ट रेट भी एक तरह से कह सकते हो कटिंग भी हम लोग को एज पे यहाँ पे नजर आ रही है। तो उसके लिए अगर देखा जाए तो यहाँ पे हम लोग को एक तरह से मोमेंटम वगैरह अपसाइड पे देखने के लिए मिल सकता है, और खास करके जब कंपनी की प्रॉफिटेबिलिटी वगैरह बढ़े तो बहुत ज़्यादा डाउन साइड पे देखने के लिए उस समय हम लोग को नहीं मिलेगा। और ये सिर्फ चीज़ अब कॉपर के साथ नहीं है, सारे ही जितने भी आपको कमोडिटी वाले कंपनीज अगर आपको जितने भी आप लोग देख रहे हो, एनालाइज कर रहे हो, तो ये चीज़ आप लोग फैक्टर इन जरूर करना कि इंटरेस्ट रेट कट्स के बाद वहाँ पे कमोडिटी के प्राइसेस बढ़ते हैं, जो कि कमोडिटी कंपनीज के लिए थोड़ा सा पॉजिटिव हो जाता है। अभी फिलहाल इसी के साथ चलेंगे, मिलेंगे अगले वीडियोस में। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन वाली नोटिफिकेशन बटन भी ज़रूर दबाना। Okay bye.